सब्सक्राइब टॉर यूट्यूब शानल और प्रेस ते बेल आइकन ते लेटिस अपडेट्स कहीं चूहें रहते हैं तो किसी मंदर का दर्वाजा कभी बंद नहीं होता विविदताओं वाले इस देश में धेर सारे मंदरों के पीछे धेर सारी कहानिया भी हैं हिंदु देवी देवताओं के मंदिर तो आपने बहुतेरे देखे होंगे, लेकिन क्या कभी आपने कभी कुत्ते के मंदिर के बारे में सुना है? शायद नहीं. लेकिन एक ऐसा ही अनुखा मंदिर है छत्तिस गड़ के राजनाद गाउं में. इस मंदिर का नाम ही है कुकुर देव मंदिर अब आप समझ गए होंगे कि यहां देवी देवताओं की नहीं बलकि कुट्टे की पूजा की जाती है 36 गड़ के राजनाद गाउं में कुकुर देव मंदिर का निर्मान 14 से 15 शतापदी में फड़ी नागवंशी शासकों द्वारा करवाया गया था यह मंदिर असल में भैरव बाबा का स्मुर्टि चिन है, मंदिर में शीवलिंग है और दीवारों पर नागों जैसी आकृतियां बनी हुई है यहीं राम लक्षमण की मूर्ती है और आंगन में कुट्टे की मूर्ती है मंदिर के आंगन में एक शिलालेख है जिस पर बंजारों की बस्ती, चांद, सूरज और तारों की आकरती बनी हुई है यहां राम लक्षमन और शत्रुग्न की भी मूर्ती है और मंदिर के आंगन में कुत्ते की प्रतिमा है मानिता के अनुसार कभी यहां बंजारों की बस्ती हुआ करती थी माली घोरी नाम के बंजारे के पास एक पालतू कुत्ता था बंजारे को अकाल पढ़ने के कारण अपने प्रिये कुत्ते को जमिंदार के पास गिर्वी रखना पड़ा इसे बीच जमिंदार के घर चोरी हो गई कुट्टे ने चोरी किया हुआ माल पास के ही एक तालाब में छिपाते हुए देख लिया था सुबह कुट्टा जमिंदार को इस जगह पर ले गया और उसे चोरी का सामान भी मिल गया कुट्टे की वफादारी देखकर जमिंदार बहुत खुश हुआ और इसने परिस्थिती को विस्तार में एक कागज में लिखकर उसके गले में बांध दिया और असली मालिक के पास जाने के लिए कुट्टे को छोड़ दिया बंजारे ने अपने कुट्टे को लोटता आया देख डंडे से पीच पीच कर मार डाला फिर कुट्टे के गले में बंधी चिठी पढ़ने पर बंजारे को अपने गलती का एहसास हुआ प्रहश्चित के तौर पर उसने अपने प्रिय स्वामिबक्त कुट्टे की समाधी मंदिर के आंगन में बनाई बाद में किसीने कुट्टे की मूर्ती भी लगा दी आज भी ये स्थान कुकुर्देव मंदिर के नाम से प्रिसिद्ध है माला जाता है कि जो भी इस मंदिर में आकर कुकुर्देव की पूजा करता है उसे कभी कुकुर खासी या कुते के काटने से होने वाली बेमार्यां नहीं होती यदि आप भी इस अनोके कुकुर्देव मंदर को देखना चाहते हैं तो इस बार छुट्टियों में जरूर कुकुर्देव के मंदर जाएं वहां जाने पर आपको आस्था का असली रंग दिखेगा